हेलो नमस्ते, स्वागत है दोस्तों आप सभी का चैनल Civiltechniques में। तो दोस्तों फाइनली मैं वीडियो लेकर आ गया हूं कि construction cost of residential building. बहुत सारे भाई को कमेंट्स आ रहा था कि सर आप ये बताइए कि एक घर कास्ट करने में उसका constructioncost कितना आएगा, एक रेसिडेंटल बिल्डिंग बनाने में सीमेंट में कितना खर्च आएगा, ब्रिक में कितना खर्च आएगा, स्टील में कितना खर्च आएगा और लेबर में कितना खर्च आएगा। सारी चीज़ आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप लोग भी जानना चाहते हो तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, बिना बिना स्किप किए इस वीडियो को देखिए, क्योंकि इसमें जो मैं बताने वाला हूँ वो बहुत डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए हमारे साथ अंत तक बने रहिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, क्लासिफिकेशन लिखा हूँ, ये क्लास ए, क्लास बी और क्लास सी। तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये क्या है। एक थंब रूल है कि अगर क्लास ए का घर बनाओगे तो आपको पर स्क्वायर फीट का 1500 से लेकर 2500 रुपया पे करना पड़ेगा। तो ये महंगा पड़ता है, ये ज़्यादातर बहुत कम लोग सब बनाता है। बात करते हैं अब क्लास बी का। तो क्लास बी का अगर बात करें तो क्लास बी का अगर हम लोग घर बनाएंगे तो उसमें हज़ार रुपया से लेकर के 1500 रुपये तक हमें कॉस्ट पर स्क्वायर फीट का पे करना पड़ेगा। तो ये ज़्यादातर हम लोग यही क्लास बी का ही घर बनाते हैं, क्योंकि हम लोग गांव घर में जो बनाते हैं तो ये नॉर्मल इसमें सारे चीज़ आ जाता है, उतना कॉस्टली भी नहीं पड़ता है हज़ार रुपये से 1500 स्क्वायर फीट का। क्लास सी का ज़रूरत कहाँ पड़ता है, तो क्लास सी का घर वहाँ बनाते हैं जैसे कि आप लोग गांव घर में देखे होंगे, जहाँ पर 12 एम एम का सरिया लगना चाहिए वहाँ पर वो 10 एम एम का ही लगाता है, तो उस वक्त वो कॉस्ट कम पड़ता है। तो 750 से लेकर के 900 पे करना पड़ता है पर स्क्वायर फीट का। तो आप लोग समझ गए होंगे कि क्लास ए का घर बनाएंगे तो 1500 से लेकर 2500 रुपये तक हमें एक स्क्वायर फीट का पे करना पड़ेगा। अगर क्लास बी का घर बनाएंगे तो 1000 से लेकर के 1500 तक हमें कॉस्ट पे करना पड़ेगा एक स्क्वायर फीट का। वही अगर क्लास सी का बनाएंगे तो 750 से लेकर 900 तक का हमें पे करना पड़ेगा। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि एक स्क्वायर फीट का रेट आपको निकल जाएगा तो आप आसानी से निकाल सकते हो कितना भी स्क्वायर फीट हो। अगर मान लो तो मैं एक स्क्वायर फीट का रेट हज़ार रुपया पड़ रहा है तो 500 स्क्वायर फीट का कितना होगा, तो क्या करोगे 500 इंटू एक हज़ार, क्योंकि एक स्क्वायर फीट का 1000 पड़ रहा है तो 500 स्क्वायर फीट का कितना पड़ेगा, 500 इंटू एक हज़ार। आप सपोज कि आप ग्रुप बी का घर बना रहे हो, ठीक, और आपका जो घर का एरिया है वो 30 बाय पच्चीस का है, तो आप ये कितना हो जाएगा, पच्चीस या पच्चीस, साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट। अगर साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट में आप घर बना रहे हो और एक स्क्वायर फीट का आपको खर्च है 1100 रुपया, तो आप क्या करोगे, अगर एक स्क्वायर फीट का 1100 रुपया है तो साढ़े सात सौ कितना हो जाएगा, तो साढ़े सात सौ इंटू ग्यारह सौ कर दोगे तो आपका टोटल खर्च घर का आ जाएगा। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि सीमेंट में कितना लगेगा, सैंड में कितना लगेगा, स्टील खर्च कितना लगेगा, लेबर खर्च कितना लगेगा। तो चलिए ये भी निकालना सिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पर जो मैं निकाल रहा हूँ वो कितना है, 750 स्क्वायर फीट के लिए निकाल रहा हूँ। आप दूसरा भी निकाल सकते हो, इसी तरीके से आप भी निकाल सकते हो। ये इस घर का जो साइज है वो 30 फीट बाय 25 फीट का है। ठीक है, ग्रुप बी का घर बना रहा हूँ और साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट में बना रहा हूँ। तो कितना हो जाएगा, मान लेता हूँ कि जो मेरा जो पड़ रहा है वो अभी एक स्क्वायर फीट का बारह सौ रुपया पड़ रहा है। कितना, बारह सौ रुपये। तो साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट का कितना पड़ेगा, तो साढ़े सात सौ इंटू बारह सौ इंटू साढ़े सात सौ, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो आ जाएगा। तो इसका कॉस्ट आएगा आपका नौ लाख, मतलब साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट का घर बनाएंगे, अगर एक स्क्वायर फीट का बारह सौ रुपया हम लोग पे करेंगे तो वो उसका टोटल कॉस्ट आएगा वो नौ लाख खर्च आएगा आपको इस घर में। तो चलिए आप इस, इसका टोटल खर्च निकालते हैं। तो मान लेते हैं कितना खर्च आया, साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट का कितना पे करना पड़ेगा हमें, नौ लाख। तो यहाँ पर कॉस्ट कितना हो जाएगा, नौ लाख। तो नौ लाख है टोटल कॉस्ट। तो अब देखते हैं कि सीमेंट में कितना खर्च आएगा। तो सीमेंट में जो आएगा वो तेरह परसेंट, नौ लाख में से तेरह परसेंट हम लोग सीमेंट के लिए खर्च करेंगे। तो नौ लाख का तेरह परसेंट कितना होता है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए, नौ लाख का तेरह परसेंट इंटू तेरह परसेंट कितना हो जाएगा, एक लाख सत्रह हजार। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक लाख सत्रह हजार, मतलब कि नौ लाख में से जो हमें सीमेंट के लिए खर्च करना पड़ेगा वो सत्रह, एक लाख सत्रह हजार। नेक्स्ट है ब्रिक, तो ब्रिक के लिए हमें बारह परसेंट खर्च करना पड़ेगा, नौ लाख में से बारह परसेंट। तो नौ लाख का बारह परसेंट कितना हो जाएगा, चलिए देख लेते हैं ये भी। तो नौ लाख इंटू बारह परसेंट कितना हो रहा है, एक लाख आठ हजार। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक लाख आठ हजार। इसमें से हमें जो ब्रिक में टोटल ब्रिक में खर्च आएगा हमें एक लाख आठ हजार हमें ब्रिक में खर्च आएगा। नेक्स्ट है स्टील, तो स्टील के लिए हमें दस परसेंट खर्च करना पड़ेगा। तो नौ लाख का दस परसेंट कितना हो जाएगा, नब्बे हजार। तो मतलब नब्बे हजार हमें स्टील के लिए खर्च करना पड़ेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं अपन सैंड, तो सैंड के लिए हमें पाँच परसेंट खर्च करना पड़ेगा। तो पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, नौ लाख का पाँच परसेंट वो हो जाएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड। नेक्स्ट है एग्रीगेट, तो एग्रीगेट के लिए दो परसेंट खर्च करेंगे, तो नौ लाख का दो परसेंट हो जाएगा वो अट्ठारह हजार। तो अठारह हजार एग्रीगेट में लगेगा। नेक्स्ट है लेबर खर्च, लेबर में ही सबसे ज़्यादा पैसा लगता है, तो लेबर के लिए पच्चीस परसेंट, नौ लाख का पच्चीस परसेंट हमें लेबर को पे करना पड़ेगा। इसको अगर पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो वो आएगा दो लाख पच्चीस हजार, दो लाख पच्चीस हजार हमें लेबर को पे करना पड़ेगा। <clears throat> नेक्स्ट है अगर डोर एंड विंडोज, तो डोर एंड विंडोज के लिए बारह परसेंट खर्च करेंगे हम लोग। तो बारह परसेंट, नौ लाख का बारह परसेंट कितना हो जाएगा, वो आएगा एक लाख आठ हज़ार। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिकल वर्क, तो इलेक्ट्रिकल वर्क के लिए आठ परसेंट खर्च करेंगे, तो नौ लाख का आठ परसेंट कितना हो जाएगा, वो बहत्तर हज़ार। तो बहत्तर हज़ार हमें इलेक्ट्रिकल वर्क में खर्च आएगा। नेक्स्ट है वाटर सप्लाई एंड सीवेज, तो वाटर सप्लाई एंड सीवेज के लिए हम लोग दस परसेंट खर्च करना पड़ता है। तो दस परसेंट खर्च करेंगे तो वो कितना हो जाएगा, नब्बे हज़ार। नेक्स्ट है एक्स्ट्रा खर्च हमें तीन से पाँच परसेंट खर्च करना पड़ता है, तो इसमें एक्स्ट्रा तीन परसेंट हम ऐड कर देंगे। तो तीन परसेंट ऐड करने के बाद नौ लाख का तीन परसेंट कितना हो जाएगा, तो वो आएगा मतलब सत्ताईस हज़ार। तो अगर टोटल को ऐड कर देंगे तो हमारा टोटल खर्च कितना मिल रहा है, मतलब टोटल खर्च नौ लाख यहाँ पर आ जा रहा है। मतलब आपको ये याद रखना होगा कि तेरह परसेंट सीमेंट के लिए खर्च करेंगे, बारह परसेंट ब्रिक वर्क के लिए, दस परसेंट स्टील के लिए, पाँच परसेंट सैंड के लिए, दो परसेंट एग्रीगेट के लिए और पच्चीस परसेंट लेबर के लिए, बारह परसेंट डोर एंड विंडोज के लिए, आठ परसेंट इलेक्ट्रिकल वर्क के लिए और दस percent water supply and sewage के लिए खर्च करेंगे। नेक्स्ट अगर एक्स्ट्रा की बात करें तो एक्स्ट्रा तीन से पाँच परसेंट हम ऐड करते हैं। इस बिल्डिंग का टोटल खर्च कितना आ रहा है, वो नौ लाख। देखो यहाँ पर हमारा टोटल कॉस्ट कितना था, नौ लाख, और जो खर्च हमें मिल रहा है वो नौ लाख। तो आप लोग समझ गए होंगे कि अगर तीस बाय पच्चीस मतलब साढ़े सात सौ स्क्वायर फीट का घर है तो उसमें कितना खर्च आ रहा है हमारा, नौ लाख। अगर बात करें कि पाँच सौ स्क्वायर फीट के लिए कितना हो जाएगा खर्च, तो आपको यहाँ पर कितना हो जाएगा पाँच सौ, तो पाँच सौ स्क्वायर फीट है तो पाँच सौ इंटू आप अगर क्लास बी का बना रहे हो तो उसका आपको कितना कॉस्ट पे करना पड़ रहा है एक स्क्वायर फीट के लिए, ग्यारह सौ या बारह सौ या पंद्रह सौ, तो उससे आप इसको मल्टीप्लाई कर दोगे। सपोज कि आपको खर्च एक स्क्वायर फीट का हज़ार रुपये ही पड़ रहा है तो इसको क्या करेंगे, हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हज़ार इंटू पाँच सौ ये कितना हो जाएगा, पाँच लाख। मतलब पाँच सौ स्क्वायर फीट का घर बनाने के लिए हज़ार रुपया पर स्क्वायर फीट फीट का दर से पाँच लाख आ रहा है। तो अब पाँच लाख का तेरह परसेंट सीमेंट में खर्च करेंगे, बारह परसेंट ब्रिक वर्क में, दस परसेंट स्टील वर्क में, मतलब इससे ही सारे सारे चीज़ हम लोग खर्च करेंगे। तो टोटल खर्च जो आएगा यहाँ पर वो पाँच लाख आएगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग जान गए होंगे कि एक घर बनाने में कितना कॉस्ट हमें पे करना पड़ता है, कितना लेबर को पे करना पड़ेगा और कितना मटेरियल खर्च आएगा। तो I hope आप सभी लोग जान गए होंगे। आप सभी को ये वीडियो अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बगल में दिए गए बेल आइकन को दबा करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि Civiltechniques का हर एक अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।